Hello everyone, this side Monika Yadav. Hope you all good. Today I am going to teach new learning composite mathematics class 8 exercise first B. इस एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चन मैं आपको करवाऊँगी। आप लोग सर्कल देख रहे होगे, एक्चुअल में ये मेरे पुराने स्टूडेंट की किसी की बुक है जिसने निशान लगाए हुए हैं, अदरवाइज मैं आपको सारे ही क्वेश्चन करवाऊँगी। फर्स्ट क्वेश्चन देखो, फाइंड द सम और डिफरेंस, सिंप्लीफाई इफ़ पॉसिबल। हमें जितने भी क्वेश्चन दिए हुए हैं, ये जितने भी क्वेश्चन दिए हुए हैं, अगर ऐड का साइन है तो उनको सम हमें पता करना है और माइनस का साइन है तो उनका डिफरेंस हमें फाइंड आउट करना है। उसके बाद हमें क्या करना है, उस आंसर को सिंप्लीफाई भी करना है। सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, उसको हम अगर कटता है, उसके कॉमन फैक्टर है तो काटते जाएँगे, और अदरवाइज उसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। चलो जैसे जैसे क्वेश्चन करते हैं मैं आपको बताती हूँ। जब भी हम रेशनल नंबर को ऐड करते हैं या सब्ट्रैक्ट करते हैं तो सबसे पहले हम एलसीएम लेते हैं। बट यहाँ देखोगे ये भी ट्वेंटी है और ये भी ट्वेंटी है। अगर आप एलसीएम भी निकालोगे ना तो इसका ट्वेंटी ही आना है। जब डिनोमिनेटर सेम होता है तो डिनोमिनेटर उसी को रख दिया जाता है और जो न्यूमरेटर्स है उनको ऐड कर दिया जाता है। यहाँ आएगा एटीन अपॉन ट्वेंटी। ये भी बुक में आपका आंसर दिया हुआ है। अब इसको सिंप्लीफाई भी करोगे, टू नाइन जा टू टेन जा नाइन अपॉन टेन, दोनों ही आंसर हमारे करेक्ट हैं, एटीन अपॉन ट्वेंटी और नाइन अपॉन टेन। इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में हम कन्वर्ट कर ही नहीं सकते क्योंकि ये एक प्रॉपर फ्रैक्शन है, न्यूमरेटर कम है ना डिनोमिनेटर से, इतना ही हमारा आंसर होगा। बी में फिर देखो डिनोमिनेटर सेम है, ट्वेल्व का twelve, one plus seven that is equal to eight upon twelve. Simplify करो, टू फोर जा टू सिक्स जा टू टू जा टू थ्री जा two upon three, eight upon twelve भी इसका आंसर होगा और टू अपॉन थ्री भी इसका आंसर होगा। क्वेश्चन सी देखिए, डिनोमिनेटर हमारा टेन है तो टेन का टेन रख दिया, थ्री माइनस माइनस का साइन है तो माइनस का साइन ही और सेवन, हमारे पास क्या आएगा, बड़ा नंबर कौन सा है हमारा सेवन है तो नेगेटिव फोर हमारे पास आएगा अपॉन टेन। अब इसको सिंप्लीफाई कीजिए, नेगेटिव फोर अपॉन टेन और नेगेटिव टू अपॉन फाइव, दोनों ही इसके आंसर करेक्ट होंगे। चलो डी करते हैं। ये है मिक्स्ड फ्रैक्शन में, तो इसको सोल्व करने से पहले क्या करेंगे, इसको हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देंगे। सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, अब ये टू ऐड किया जाएगा तो क्या आ गया थर्टी सेवन, और जब ये नेगेटिव साइन आ गया तो ये नेगेटिव साइन आगे लगा दो अपॉन सेवन, माइनस का साइन है तो माइनस का साइन।
सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और थ्री ऐड करोगे तो ट्वेंटी फोर अपॉन सेवन। अभी हम क्या करेंगे, हमारा जो डिनोमिनेटर वो सेम ही है, सेवन का seven, negative thirty seven, negative twenty four, दोनों ही नेगेटिव है, इस वजह से ये क्या हो जाते हैं, ऐड हो जाते हैं। क्या आएगा, negative sixty one upon seven आएगा। अब इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिख दो, negative eight whole five upon seven हमारा आंसर होगा। ई में भी हमारा डिनोमिनेटर सेम है, थर्टीन हमने ले दिया, वन हंड्रेड ट्वेल्व प्लस का साइन है, फिर minus two hundred twenty nine है। अब देखो माइन माइनस वाला साइन ज़्यादा है ना, तो माइनस करने के बाद में हमारे पास माइनस का साइन आएगा। वन हंड्रेड सेवनटीन अपॉन थर्टीन काटोगे थर्टीन की टेबल से नेगेटिव नाइन इसका आंसर होगा।
क्वेश्चन एफ देखिए, यहाँ पे नेगेटिव साइन है, फिर प्लस का साइन है और फिर यहाँ डिनोमिनेटर नेगेटिव है। आप लोगों को बताया था ना कि डिनोमिनेटर को पॉजिटिव बनाना होता है। फर्स्ट ए एक्सरसाइज कराई थी तब भी आप लोगों को सिखाया था। तो पहले हम डिनोमिनेटर को ही पॉजिटिव बना लेंगे। कैसे पॉजिटिव बनाते हैं? जो वो नेगेटिव वाला साइन है वो कहाँ आ जाता है? ऊपर आ जाता है ना। प्लस का साइन भी लगा दो। अब ये नेगेटिव आ गया टू हंड्रेड सेवेंटी थ्री। क्यों बन गया? क्योंकि हमने डिनोमिनेटर का साइन शिफ्ट कर दिया। हमें डिनोमिनेटर को तो पॉजिटिव बनाना ही बनाना होता है। एलसीएम लोगे तो सबका देखो fifty eight, fifty eight, fifty eight, तो एलसीएम तो हमारा फिफ्टी एट ही आना है। अब ये ऊपर क्या आएगा? Negative two hundred forty three plus seven hundred nineteen, यहाँ प्लस और माइनस का साइन है तो क्या आता है ऐसे में? माइनस का sign, two hundred seventy three. Negative two hundred forty three plus seven hundred nineteen. जब भी प्लस और माइनस का साइन कहीं भी होता है तो सब्ट्रैक्ट होगा, बट साइन डिपेंड करेगा, जो बड़ा नंबर होगा उसी का साइन आएगा। अब माइनस करने के बाद हमारे पास क्या आएगा? फोर हंड्रेड सेवेंटी सिक्स। अब बड़ा नंबर हमारा पॉजिटिव था तो ये पॉजिटिव रहेगा। Negative two hundred seventy three upon fifty eight. Minus करेंगे तो आएगा two hundred three upon fifty eight. ये आंसर हमारा करेक्ट है और इसको हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में भी लिख सकते हैं। मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना आपको आता ही होगा, नहीं आता तो मैं सिखा देती हूँ। हमें टू हंड्रेड थ्री को डिवाइड करना है फिफ्टी एट से।
थ्री पे जाता है वन हंड्रेड सेवेंटी फोर। अब रिमाइंडर बच गया twenty nine. Three whole twenty nine upon fifty eight, ये भी हमारा करेक्ट है। और उसके बाद आप देखोगे ट्वेंटी नाइन से ये कट रहा है, ट्वेंटी नाइन वन जा, ट्वेंटी नाइन टू जा, थ्री होल वन अपॉन टू, ये भी आंसर हमारा करेक्ट है। ऐसे हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में भी कन्वर्ट करते हैं। क्वेश्चन जी देखिए, ये है मिक्स्ड फ्रैक्शन में, तो हम कभी भी सब्ट्रैक्ट या ऐड ऐसे नहीं कर सकते, पहले इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा। फाइव एट जब फोर्टी और फोर्टी में फोर ऐड किया तो फोर्टी फोर आ गया। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के बाद में क्या आता है, negative forty four, negative forty four upon five minus three upon five. अब हमारा डिनोमिनेटर दोनों का ही सेम है, फाइव फाइव है ना, तो एलसीएम तो फाइव ही आना है। Negative forty four minus three, दोनों ही नेगेटिव साइन है, तो ऐसे में क्या होता है, साइन नेगेटिव आता है और दोनों नंबर आपस में ऐड हो जाते हैं। Negative forty seven upon five, ये भी करेक्ट है और इसको हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देंगे। Negative nine whole two upon five. Question two देखिए, इसमें देखो डिनोमिनेटर डिफरेंट है तो हम एलसीएम लेंगे। LCM of seven and eight is fifty six होगा, तो फिफ्टी सिक्स लाइन के नीचे ले दिया हमने। अभी हम देखेंगे कि सेवन की टेबल में फिफ्टी सिक्स कितने पे आता है, तो एट पे आता है, तो एट और मल्टीप्लाई बाय जो हमारा न्यूमरेटर है फाइव, फिर ऐड का साइन है तो ऐड का साइन। उसके बाद क्या है, एट की टेबल पे फिफ्टी सिक्स कितने पे आता है, सेवन पे आता है, seven multiply by negative three है ऊपर डिनोमिनेटर तो negative three, forty negative twenty one upon fifty six. Solve करोगे तो नाइनटीन अपॉन फिफ्टी सिक्स हमारा आंसर आएगा। सेकंड क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे डिनोमिनेटर से डिफरेंट है ना, तो हम क्या लेंगे, एलसीएम एटीन है। आपको एलसीएम निकालना आता होगा, अगर नहीं आता तो मुझे बता देना, मैं एक स्पेशल वीडियो बता दूंगी कि कैसे एलसीएम निकालते हैं। अच्छा, लाइन से नीचे एटीन हो गया। अब एटीन के टेबल में एटीन वन पे आता है ना, तो सेवन को वन से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। One multiply by seven, minus का साइन है तो माइनस का साइन। सिक्स के टेबल में एटीन कितने पे आता है, थ्री पे, तो थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव, क्योंकि न्यूमरेटर हमारा फाइव है।
क्या आ जाएगा? Seven minus fifteen upon eighteen. Solve करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? नेगेटिव एट अपॉन एटीन। अब इसको काट दीजिए टू की टेबल से, negative four upon nine, negative four upon nine हमारा आंसर होगा। सी देखो, पहले एलसीएम निकालेंगे हम। LCM of eight and thirty two is thirty two. Line से नीचे थर्टी टू लिखेंगे हम। एट की टेबल में थर्टी टू कितने पे आता है? फोर में, तो फोर से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री को, और थर्टी टू की टेबल में तो वन पे आता है, वन से मल्टीप्लाई करेंगे फाइव को। Twelve minus five upon thirty two, minus करने के बाद में क्या आएगा? Seven upon thirty two. D में डिनोमिनेटर हमारे नेगेटिव है, तो सबसे पहले क्या करेंगे? मेक डिनोमिनेटर पॉजिटिव। डिनोमिनेटर को पॉजिटिव बनाने के लिए क्या करते हैं हम? वो नेगेटिव वाला साइन न्यूमरेटर के ऊपर कर देते हैं। Negative seven upon nine plus negative one upon six. चलो अब इसको सोल्व करेंगे। एलसीएम लेंगे नाइन का और सिक्स का। LCM of nine and six is eighteen आएगा। नाइन के टेबल में एटीन कितने पे आता है? टू पे, तो two multiply negative seven plus six के टेबल में एटीन कितने पे आता है? थ्री पे, three multiply negative one, negative fourteen negative three upon eighteen. Negative negative plus हो जाते हैं और साइन नेगेटिव का ही आता है। नेगेटिव सेवनटीन अपॉन एटीन हमारा आंसर होगा। ये हमारे मिक्स्ड फ्रैक्शन है, दोनों को ही इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। पहले तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और four twenty nine upon five plus bracket seven three जा ट्वेंटी वन और टू ट्वेंटी थ्री हो गया, negative twenty three upon seven. अभी हम ब्रैकेट ओपन करेंगे। ब्रैकेट से पहले पॉजिटिव साइन है और ब्रैकेट के अंदर नेगेटिव साइन है। अगर ऐसा होता है तो नेगेटिव साइन हमारा आता है
अब हम एलसीएम लेंगे फाइव का और सेवन का, तो एलसीएम होता है थर्टी फाइव। फाइव की टेबल में थर्टी फाइव सेवन पे आता है, seven multiply twenty nine minus seven की टेबल में फाइव कितने, नहीं थर्टी फाइव कितने पे आता है, फाइव पे, तो five multiply twenty three, two hundred three आएगा, minus one hundred fifteen upon thirty five. Minus करोगे तो एटी एट आएगा अपॉन थर्टी फाइव। अब इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे, two whole eighteen upon thirty five हमारा आंसर आएगा। नाइन के नीचे कुछ नहीं है तो हम वन लगा सकते हैं और इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। सेवन इलेवन जा सेवेंटी सेवन और फोर एटी वन हो गया, eighty one upon seven. LCM हमारा सेवन ही आएगा, वन की टेबल में सेवन कितने पे आता है, सेवन पे, तो seven multiply nine minus eighty one, sixty three minus eighty one upon seven. Minus करेंगे तो क्या आएगा, एटीन आएगा। एटीन कौन सा आएगा, नेगेटिव साइन आएगा या पॉजिटिव आएगा, ये आप सोचिए। देखो बड़ा नंबर कौन सा है हमारा एटी वन, और इसके सामने कौन सा साइन है, नेगेटिव, तो इसलिए ये नेगेटिव आएगा। अब इसको लिखोगे मिक्स्ड फ्रैक्शन में, negative two whole four upon seven हमारा आंसर होगा। जी देखिए इसको करेंगे पहले इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट, इलेवन एट जा एटी एट और four ninety two, negative ninety two upon eleven. Bracket से पहले भी माइनस का साइन है और ब्रैकेट के अंदर भी माइनस का साइन है। ऐसी कंडीशन में क्या होता है, ये साइन चेंज हो जाता है और ये प्लस का हो जाता है। नाइन, नाइन के नीचे कुछ नहीं है तो अपॉन वन हम लिख देंगे। एलसीएम इलेवन ही आना है, negative ninety two plus one के टेबल में इलेवन, इलेवन पे eleven multiply nine, negative ninety two plus ninety nine upon eleven. Plus और माइनस का साइन है मतलब सब्ट्रैक्ट होगा, सब्ट्रैक्ट होने के बाद कितना आता है, सेवन आता है। साइन अब डिसाइड करोगे कैसे आएगा, बड़ा नंबर हमारा नेगेटिव है या पॉजिटिव है, बड़ा नंबर नाइन्टी नाइन है ना जो कि पॉजिटिव है, तो हमारा आंसर भी पॉजिटिव आएगा, सेवन अपॉन इलेवन हमारा आंसर होगा। सिंप्लीफाई करना है, एलसीएम लेंगे, एलसीएम आएगा Twenty eight. Twenty eight हमने नीचे रख दिया। फोर की टेबल में ट्वेंटी एट कितने पे आता है? सेवन पे। तो seven multiply three minus seven की टेबल में फोर पे, फोर मल्टीप्लाई बाई फाइव और फोर्टीन की टेबल में एट्टी फोर कितने पे आता है? टू पे। तो टू मल्टीप्लाई नाइन। चलो सोल्व करते हैं। Twenty one minus twenty plus eighteen twenty eight. Twenty one में से ट्वेंटी माइनस करेंगे तो वन रह गया हमारे पास, और फिर एटीन ऐड करेंगे तो नाइनटीन हो गया ना, नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी एट, ये हमारा आंसर होगा। क्वेश्चन फोर्थ देखो, सारे ही ये मिक्स्ड फ्रैक्शन में है, इनको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से तो फोर्टी फाइव आ गया। अभी हम सेवन को ऐड करेंगे तो कितना आएगा? फिफ्टी टू अपॉन नाइन ये आ गया हमारा। टेन की टेबल वन तक, टेन और वन इलेवन हो गया ना, eleven negative eleven upon ten. अभी फिफ्टीन की टेबल सेवन तक, दैट तो कितना आएगा? वन हंड्रेड फाइव और इलेवन ऐड करेंगे तो one hundred sixteen upon fifteen. अब हम लेंगे एल सी एम, एल सी एम आएगा नाइन्टी, नाइन्टी, नाइन की टेबल में नाइन्टी, टेन पे तो टेन को मल्टीप्लाई करेंगे, टेन को मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टी टू से, माइनस टेन की टेबल में नाइन्टी, नाइन पे नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे इलेवन से, फिफ्टीन की टेबल में नाइनटीन, सिक्स पे सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे वन हंड्रेड सिक्सटीन से, five hundred twenty minus ninety nine minus six hundred ninety six upon ninety. Solve करेंगे। फाइव हंड्रेड ट्वेंटी में से हम माइनस करेंगे नाइन्टी नाइन तो आएगा हमारा फोर हंड्रेड ट्वेंटी वन, फिर माइनस का साइन है सिक्स हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, इनमें दोनों को माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव। अब ये डिसाइड आप करोगे कि नेगेटिव साइन आएगा या पॉजिटिव, क्योंकि बड़ा वाला नंबर हमारा नेगेटिव है तो इसके सामने नेगेटिव साइन आएगा अपॉन नाइन्टी। चलो अभी इसको काटते हैं। Negative two hundred seventy five upon ninety, five की टेबल से काटे, फाइव वन जा फाइव एट जा, एटीन पे कट गया, फाइव फाइव जा फाइव फाइव जा, ये नेगेटिव रहेगा। अभी आगे नहीं कटता। अब इसको डिवाइड करेंगे तो negative three whole one upon eighteen हमारा आंसर आएगा। आपकी फर्स्ट भी एक्सरसाइज कंप्लीट हो चुकी है। Hope you like this video. If you like then press like button and share with your friend. I will upload your next video soon. Till then bye bye, take care.